Hello friends, welcome to Ezeestudy. बात करते हैं माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट परीक्षा सत्र 21-22 की, जिसका ब्लू प्रिंट जारी कर दिया गया। जी हाँ, नवीनतम ब्लू प्रिंट कक्षा नौवीं से बारहवीं तक का जारी कर दिया गया है। अभी कुछ ही दिन पहले नोटिफिकेशन आई थी कि बहुत बड़ा बदलाव किया गया है आपके परीक्षा पैटर्न में, उसी हिसाब से नया ब्लूप्रिंट जारी कर दिया गया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबा दीजिए, जिससे लेटेस्ट अपडेट इसी तरह आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के अंतर्गत कक्षा नौवीं का पूरा अपन ब्लूप्रिंट कवर करेंगे। तो कक्षा नौवीं विषय हिंदी, तो यहाँ पे पूर्णांक 80 अंक का और समय 3 घंटे। अब ये सारी चीजें आपके पूरे पेपर में यही आपका समय और पूर्णांक रहेगा कि समय 3 घंटा अवश्य रहेगा और पूर्णांक 80 का रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला है क्षितिज भाग 1 में आपके आवंटित अंक कितने हैं, 17। अब इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके 7 हैं और दो दो अंक के 3 क्वेश्चन, एक 4 अंक का है। अब कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे, तो काव्य खंड से आपका पद्य साहित्य का इतिहास, भक्ति काल, आधुनिक काल, प्रगतिवाद, छायावाद, नई कविता, कवि परिचय, भावार्थ, सौंदर्य बोध तथा भाव एवं विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न आपके होंगे। ठीक, उसका सेकंड है काव्य बोध। यहां से आपके 14 अंक के क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 7 ऑब्जेक्टिव और दो दो अंक के 2 क्वेश्चन और एक 3 अंक का क्वेश्चन रहेगा। अब कहां से क्वेश्चन आएंगे, तो काव्य की परिभाषा एवं भेद, रस की परिभाषा, प्रकार व उदाहरण, छंद, दोहा, सवैया, चौपाई, मुक्तक छंद, अलंकार, अनुप्रास, रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण से आपके ये क्वेश्चन आएंगे। अब बात करते हैं क्षितिज भाग 1 से गद्य खंड। तो गद्य खंड से आपके 16 अंक के क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 6 ऑब्जेक्टिव और दो दो अंक के 3 क्वेश्चन और एक 4 अंक का क्वेश्चन होगा। तो यहां से आपके गद्य की विधाओं का परिचय, लेखक परिचय, व्याख्या, विषय वस्तु एवं विचार बोध पर आधारित प्रश्न आपके आएंगे। उसके बाद भाषा बोध से आपके संधि परिचय एवं प्रकार, निपात शब्द, रचना के आधार पर वाक्य के भेद, मुहावरे, क्रिया विश्लेषण, वर्तनी, विलोम शब्द, उपसर्ग व प्रत्यय, सामासिक पद, क्रिया के भेद, शब्द युग्म, तत्सम शब्द, अंचलित शब्द, विज्ञापन लेखे। भाषा बोध से आपके यहाँ ये क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, जो कि 11 अंक के होंगे और 6 अंक के आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। एक 2 अंक का और एक 3 अंक का क्वेश्चन होगा। उसके बाद कृतिका भाग 1 से आपका क्या होगा कि पूरक पाठ्य पुस्तक से विदित पाठों पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे और आंचलिक भाषा के पाठों में से प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि आपके 8 अंक के होंगे। इसमें भी 6 आपके ऑब्जेक्टिव होंगे।
और एक दो अंक का क्वेश्चन होगा। अब अपठित बोध से आपका अपठित काव्यांश और अपठित गद्यांश होगा, यह तीन अंक का होगा और एक यह तीन अंक का गद्यांश होगा। अब पत्र लेखन में औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र, यहां से आपके चार अंक के क्वेश्चन आएंगे और एक ही आएगा अथवा में रहेगा, आप दोनों में से एक कोई भी कर सकते हैं। अब निबंध लेखन, तो यहाँ किसी एक विषय पर निबंध और अनुच्छेद लेखन व संवाद लेखन सात अंक का कुल मिला के आएगा, जिसमें निबंध आपका चार अंक का और अनुच्छेद लेखन व संवाद लेखन तीन अंक का आएगा। तो इस प्रकार से आपका हिंदी का ब्लूप्रिंट था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अंग्रेजी का। तो अब अंग्रेजी में आपके सेक्शन वन में जो है अनसीन पैसेज के दो क्वेश्चन रहेंगे, दस अंक के होंगे ये। तो पांच पांच अंक के आपके दो क्वेश्चन आएंगे अनसीन पैसेज के। उसके बाद सेक्शन बी में आपकी क्या होगी, तीसरा क्वेश्चन नोट मेकिंग होगा, चौथा क्वेश्चन लेटर राइटिंग होगा, फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर आएगा। उसके बाद पांचवा होगा लॉन्ग कंपैरिजन, इसमें ऐसे आर्टिकल ये सारी चीजें आपके होंगे। और छठवां क्वेश्चन होगा पिक्चर गाइडेड कंपैरिजन। तो इस प्रकार से आपके सेक्शन बी से सोलह अंक के क्वेश्चन आएंगे और क्या होगा, दो चार चार अंक के रहेंगे, नोट मेकिंग किंग चार अंक का, लेटर राइटिंग चार अंक का, लेकिन लॉन्ग कंपैरिजन ऐसे वगैरह ये आपका पांच अंक का क्वेश्चन आएगा। अब सेक्शन सी में क्या है, फिलिंग इन द ब्लैंक्स और do as directed, ये आपके पांच पांच अंक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो रहते हैं। तो आपकी ये do as directed की पूरी तैयारी Ezeestudy करवाएगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब सेक्शन डी में देखते हैं, तो सेक्शन डी में क्या होगा, टेक्स्ट टूल एमसीक्यूज आपके छह अंक के होंगे और एक्सट्रैक्ट फॉर्म मतलब क्या, पोएट्री और पोएट से संबंधित क्वेश्चन आंसर आपके पूछे जाते हैं, ये भी छह अंक के ही होते हैं, ठीक। उसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, ये दो दो अंक के छह क्वेश्चन होंगे। उसके बाद बारहवां क्वेश्चन भी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, तो ये भी आपके क्या दो दो अंक के दो क्वेश्चन होंगे, ये पोएट्री से संबंधित क्वेश्चन होंगे, ठीक। उसके बाद है तेरहवां प्रश्न है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ये मूवमेंट से संबंधित दो दो अंक के दो क्वेश्चन होंगे। उसका चौदहवां क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, ये भी आपका क्या होगा, तीन अंक का होगा। जी हाँ, ये तीन तीन अंक के दो क्वेश्चन होंगे, बिहेव से संबंधित ये क्वेश्चन होंगे। उसके बाद क्या है, पोएट्री से संबंधित ही पंद्रहवां क्वेश्चन होगा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ये आपका तीन अंक का एक क्वेश्चन होगा। और सोलहवां क्या है, ये भी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ये भी आपका जो है तीन अंक का एक क्वेश्चन रहेगा। इस प्रकार से इंग्लिश का ब्लूप्रिंट है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अदर सब्जेक्ट। बात करते हैं विषय संस्कृत की। तो संस्कृत में आपका पहला प्रश्न क्या होगा, प्रत्यय, विश्लेषण और विशेष्यम से संबंधित सात अंक के क्वेश्चन होंगे, सातों ही आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। संस्कृत में चूंकि बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आते हैं इसलिए सारे ही यहाँ पे ऑब्जेक्टिव हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका पर्याय, विलोम, एक पदेन प्रश्नोत्तर होंगे, ये भी सात अंक के तीनों से दो दो और तीन अंक के क्वेश्चन होंगे, ये भी क्या होंगे आपके ऑब्जेक्टिव होंगे।
शब्द रूपाणी उपसर्ग संज्ञा, यहाँ से भी आपके तीन अंक, दो अंक और एक अंक के कुल मिला के छह अंक के ऑब्जेक्टिव ही होंगे। चौथा क्वेश्चन होगा आपका धातु रूपेण अव्यय और सर्वनाम, यहाँ से भी आपके छह नंबर के ऑब्जेक्टिव ही आएंगे। पांचवा होगा संधि समास, यहाँ से भी छह नंबर के ऑब्जेक्टिव ही आएंगे। उसके बाद पाठगत प्रश्नोत्तर, ये बारह अंक के, के यहाँ से आएंगे और क्या होंगे, दो दो अंक के छह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे पाठ के अंतर्गत जो भी प्रश्नोत्तर होंगे। अब वर्ण परिचय, यहाँ से दो अंक का ही आएगा और एक ठो क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक। कंग कहा कंग प्रति कथ्याति, यहाँ से भी दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब प्रश्न निर्माणम, यहाँ से भी दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अशुद्ध कारक संशोधनम, यहाँ से भी दो अंक का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब ग्यारहवां क्वेश्चन होगा गद्यांशम अधिकृत, तो यहाँ से तीन अंक का एक क्वेश्चन आपका गद्यांश का रहेगा और पद्यांश का बारहवां नंबर, यह भी तीन अंक का एक क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद नाट्यांशम अधिकृतम, ठीक, यहाँ से भी आपका क्या होगा, तीन अंक का एक क्वेश्चन होगा। पाठ्यगत रिक्त स्थानम पूर्तियम, यहाँ से भी तीन अंक का एक ही क्वेश्चन रहेगा। जी हाँ, तीन अंक का एक ही क्वेश्चन रहेगा। पंद्रहवां प्रश्न है आपका श्लोक, जी हाँ, यहाँ से पंद्रहवां प्रश्न आपका श्लोक आएंगे जो कि चार नंबर का क्वेश्चन होगा, कोई दो श्लोक आपको यहाँ पे लिखने पड़ेंगे। सोलहवां प्रश्न है पत्र लेखनम, यहाँ से एक पत्र लिखने को आएगा, ये जो होगा आपका चार अंक का। अपठित गद्यांशम, गद्यांश को देख के आपको प्रश्न उत्तर के जवाब देने होंगे, यह भी चार अंक का होगा। और निबंध लेखनम, यह भी आपका चार अंक का एक क्वेश्चन होगा। इस प्रकार से यह आपका संस्कृत का पेपर था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं गणित। तो गणित में जो है अध्याय एक संख्या पद्धति, यहाँ से आपके सात अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें तीन अंक का तो ऑब्जेक्टिव होगा और एक दो अंक का क्वेश्चन होगा। उसके बाद अध्याय टू बहुपद, यहाँ से भी सेम चीजें हैं कि तीन ऑब्जेक्टिव और दो नंबर का एक प्रश्न आएगा। उसके बाद अध्याय तीन निर्देशांक ज्यामिति, तो यहाँ से आपका क्या होगा, दो ऑब्जेक्टिव आएंगे और एक दो अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अध्याय चार दो चरों वाले रैखिक समीकरण, यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। अध्याय छह जो है रेखाएं और कोण, यहां से आपका क्या होगा, एक एक अंक के तीन क्वेश्चन और एक तीन अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अध्याय सात त्रिभुज है, यहां से तीन ऑब्जेक्टिव एक तीन अंक का क्वेश्चन। अध्याय आठ चतुर्भुज, यहाँ तीन ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन आएगा। उसके बाद अध्याय नौ समांतर चतुर्भुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल, यहाँ से आपका दो ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का क्वेश्चन आएगा। अध्याय दस वृत्त, यहाँ से आपका क्या होगा कि चार ऑब्जेक्टिव आएंगे और एक तीन अंक का क्वेश्चन आएगा। अध्याय ग्यारह से आपका सिर्फ एक चार अंक का क्वेश्चन आएगा, जो कि क्या है, रचनाएं, यहाँ से आपका क्या होगा, सिर्फ चार अंक का एक क्वेश्चन आएगा। उसके बाद अध्याय बारह हीरोन का सूत्र, यहाँ से एक ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन। उसके बाद पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन एक चार अंक का क्वेश्चन। अध्याय चौदह सांख्यिकी, यहाँ से पांच अंक का पूछा जाएगा, जिसमें दो ऑब्जेक्टिव और एक तीन अंक का क्वेश्चन रहेगा। अध्याय पंद्रह है प्रायिकता, यहाँ से क्या होगा, यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव और दो जो है दो दो अंक के क्वेश्चन होंगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं विषय विज्ञान।
हाँ, अब देखते हैं विज्ञान। तो विज्ञान में पहला जो है हमारे आसपास के पदार्थ, यहाँ से इस इकाई से तीन अंक जो है आवंटित किए गए हैं, एक ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा। सेकंड है क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं, यहाँ से दो ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का क्वेश्चन। परमाणु एवं अणु, यहाँ से चार ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन। परमाणु संरचना, यहाँ से तीन ऑब्जेक्टिव, एक दो अंक का और एक एक अंक का क्वेश्चन। पांचवा है जीवन की मौलिक इकाई, यहाँ से क्या होगा, तीन ऑब्जेक्टिव, एक दो अंक का और एक तीन अंक का क्वेश्चन। उसके बाद जीवन की मौलिक इकाई, यहाँ से तीन ऑब्जेक्टिव और एक तीन अंक का क्वेश्चन। उसके बाद है ऊतक, ऊतक से आपके तीन ऑब्जेक्टिव और दो जो है दो दो अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जीवों में विविधता, यहाँ से क्या होगा, यहाँ से तीन ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। गति से आपका एक ऑब्जेक्टिव, दो जो है दो दो अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बल एवं गति के नियम, एक ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन। गुरुत्वाकर्षण से दो ऑब्जेक्टिव और दो अंक के ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कितने, दो क्वेश्चन होंगे दो दो अंक के। कार्य एवं ऊर्जा, तीन ऑब्जेक्टिव बस, प्रश्न यहां से कार्य ऊर्जा से नहीं पूछे जाएंगे। ध्वनि, दो ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे ध्वनि से, एक दो अंक का और एक चार अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद हम बीमार क्यों होते हैं, अब यहां से आपके दो ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का और एक चार अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद है खाद्य संसाधन में सुधार, जी हाँ, क्या खाद्य संसाधन में सुधार, यहां से क्या दो ऑब्जेक्टिव और एक तीन अंक का क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं विषय सामाजिक विज्ञान। अब सामाजिक विज्ञान में क्या है, तीन चार खंड अलग अलग बटे होते हैं, तो अब यहाँ देख लेते हैं अलग अलग। तो पहला क्या है, समकालीन भारत भूगोल। समकालीन भारत पृष्ठ वन भूगोल से क्या क्या आपसे पूछा जा सकता है, तो भारत का आकार और स्थिति, यहां से आपके दो ऑब्जेक्टिव आएंगे और एक चार अंक का मानचित्र आएगा। जी हाँ, मानचित्र आप लोग जरूर रट लीजिए क्योंकि चार अंक का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न ये है और ये आता ही आता है। सेकंड क्या है, भारत का भौतिक स्वरूप, यहां से भी आपके चार अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें एक ठो ऑब्जेक्टिव होगा और एक तीन अंक का क्वेश्चन होगा। थर्ड है अपवाह, यहां से एक ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। जलवायु, एक ऑब्जेक्टिव एक तीन अंक का क्वेश्चन। प्राकृतिक वनस्पति तथा वन प्राणी, दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। जनसंख्या, जनसंख्या से दो ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। सेकंड है भारत और समकालीन विश्व, तो यहां से आपका फ्रांसीसी क्रांति से आपके जो है सिर्फ एक चार अंक के क्वेश्चन होगा। यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति, दो ऑब्जेक्टिव और दो ही दो दो अंक के क्वेश्चन। तीसरा नात्सीवाद और हिटलर का उदय, एक ऑब्जेक्टिव एक तीन अंक का क्वेश्चन। वन समाज एवं उपनिवेशवाद, दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। आधुनिक विश्व में चरवाहे, दो ऑब्जेक्टिव। थर्ड है लोकतांत्रिक राजनीति, यहां से आपके लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों, एक ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन। संविधान निर्माण, एक ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। चुनावी राजनीति, दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का क्वेश्चन। संस्थाओं का कामकाज, दो ऑब्जेक्टिव एक दो अंक का और एक तीन अंक का क्वेश्चन। लोकतांत्रिक अधिकार, यहां से केवल एक ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा। अब अर्थशास्त्र में देखते हैं तो पालमपुर गांव की कहानी, केवल तीन ऑब्जेक्टिव यहां से पूछे जाएंगे। संसाधन के रूप में लोग, तो यहां से दो ऑब्जेक्टिव और एक दो अंक का क्वेश्चन। निर्धनता एवं चुनौती, एक ऑब्जेक्टिव और एक चार अंक का क्वेश्चन। भारत में खाद्य सुरक्षा, यहां से केवल तीन ऑब्जेक्टिव। तो दोस्तों यह था क्लास नाइन्थ का अपडेटेड ब्लूप्रिंट। आपको यह भी बता दें कि Ezeestudy दिसंबर के बाद से ही लगातार वार्षिक परीक्षा की तैयारी आपको महापेपर के जरिए करवाएगा और आपको प्रीवियस ईयर के भी पेपर उपलब्ध करवाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और हाँ, टेलीग्राम की लिंक है, वहां पे भी जुड़ सकते हैं आप लोग। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे सभी लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।